नमस्कार दोस्तों, हमारे साथ उपस्थित हैं विशाल राज सिंह पवार, जिनका हाल ही मध्य प्रदेश के अंदर जो व्यापम के द्वारा कृषि विभाग के जो रिजल्ट जारी किए गए हैं, जिसके अंदर आरयू के अंदर जिनकी मेल बॉयज़ के अंदर फर्स्ट रैंक है। अगर आप ओवरऑल टॉप टेन की रैंक देखेंगे तो उनका थर्ड रैंक है टॉप टेन में, और वैसे आप मेल में देखते हैं आरयू के अंदर उनकी फर्स्ट रैंक है। तो सबसे पहले ABHYAAS AGRI ACADEMY की ओर से विशाल राज सिंह पवार को फूल मालाओं से स्वागत करते हैं और उन अभ्यास की तरफ से उनको गिफ्ट भी देते हैं। तो आइए जानते हैं कि विशाल ने किस प्रकार से तैयारी की अपनी, जहाँ तक मुकाम हासिल किया, वो पूरी जर्नी के बारे में।
सबसे पहले मैं ABHYAAS AGRI ACADEMY का धन्यवाद करना चाहूँगा। मैंने संकल्प two point zero batch join करी थी जिससे कि मेरे जो थ्योरी थी वो उसमें मतलब अच्छे से मेरी प्रिपरेशन हो पाई और उसके बाद मैंने टेस्ट सीरीज़ भी जॉइन करी थी जो पचास पचास सेट की थी। उसको डेली डेली लगाया और टॉपिक वाइज़ जो हम लोग जो पढ़ते हैं उसका जो टॉपिक वाइज़ जो टेस्ट लगाते हैं उससे उससे बहुत हेल्पफुल रहता है। जो भी अपने क्वेश्चन मतलब छूट जाते हैं या टॉपिक छूट जाते हैं उससे मतलब डायरेक्ट हम उस पर काम कर सकते हैं।
और उन्होंने देखो, कोई भी स्टूडेंट जो होता है तैयारी करता है दोस्तों, तो उसको अपनी टेस्ट सीरीज लगाना बहुत ज़रूरी होता है। देखो थ्योरी तो आप पढ़ते हैं, जहाँ से भी पढ़ते हैं ठीक है, सेल्फ स्टडी भी करते हैं, थ्योरी सेल्फ एनालिसिस के लिए आपको टेस्ट सीरीज लगाना ज़रूरी होता है। तो इन्होंने देखो, इनको जो कोर्स ज्वाइन किया था उस कोर्स के साथ टेस्ट सीरीज फ्री प्रोवाइड की जाती है। तो उन्होंने प्रॉपर गाइडेंस के साथ उन्होंने हार्ड स्टडी मटेरियल भी परचेस किया था, जिससे कि उन्होंने प्रॉपर स्टडी की, समय बचाया और ज़्यादा से ज़्यादा अगर कुछ डाउट है तो डाउट पूछ लिया व्हाट्सअप के, है ना। तो उन्होंने अपनी स्टडी को इस प्रकार से किया। तो भविष्य में आप जो बच्चे तैयारी करेंगे उनको आप किस प्रकार से बताएंगे?
सर अब जो तैयारी करते हैं, अगर सामने वाला खुद अगर एग्ज़ाम क्वालिफाइड होता है तो उसे पता रहता है कि बच्चे कहाँ गलती कर रहे हैं, कहाँ नहीं कर रहे हैं। और तो इसलिए मैं चाहूँगा सर खुद ही दो तीन एग्ज़ाम क्वालिफाइड हैं, एन एफ एल वगैरह भी, तो उन्हें पता है कि कहाँ पे बच्चों को दिक्कत आती है, एग्ज़ाम हॉल में क्या प्रेशर रहता है। तो वो पढ़ाई तो सब करा देते हैं, लेकिन जो वो प्रेशर फील करने का जो एग्ज़ाम में है वो भी आना ज़रूरी होता है। जो आपको इंदौर संस्थान, इंदौर शहर में सर से अच्छा और कोई नहीं बता सकता एग्रीकल्चर फील्ड में।
ओके, तो ABHYAAS AGRI ACADEMY की ओर से विशाल को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं, उनकी उज्जवल भविष्य की हम कामनाएं करते हैं। धन्यवाद।